Hello students, welcome to today's class. So today we are going to start new chapter that is chapter number 8 data handling. Okay, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को, डिस्कस करते हैं इस चैप्टर के टॉपिक्स को। तो पहले बात कर लेते हैं कि इस चैप्टर में हम क्या क्या चीज़ों को पढ़ने वाले हैं। तो देखिए, किसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में कोड को लिखने से पहले जो उसके फंडामेंटल्स हैं वो आपको क्लियर होने चाहिए। तो काफ़ी सारे फंडामेंटल्स जो थे Python के वो हमने लास्ट चैप्टर में डिस्कस करे थे, और कुछ और फंडामेंटल्स जो हैं वो हम इस चैप्टर में डिस्कस करने वाले हैं, जैसे कि data types, variables, operators and expression. तो इस चैप्टर में जो मेन फोकस रहेगा वो Data types and operators पर रहेगा, क्योंकि वेरिएबल्स एंड एक्सप्रेशन को हम लास्ट चैप्टर में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो इस चैप्टर का मेन फोकस जो होगा वो Data types पर होगा एंड ऑपरेटर्स पर होगा। तो देखिए, Python में जो है डिफरेंट टाइप का डेटा स्टोर किया जा सकता है। तो इस चैप्टर में हम वही सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं जो डिफरेंट टाइप के Data types हैं वो किस तरीके से हम यूज़ कर सकते हैं, उनमें कौन कौन से टाइप का डेटा स्टोर कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें एंड ऑपरेटर्स को भी डिस्कस करेंगे। ये सारी चीज़ें इस चैप्टर में हैं। ओके, तो चलिए अब इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले डिस्कस करते हैं Data type को कि Data types होते क्या हैं। Data type specify which type of value a variable can store. तो देखिए, Data type जो होते हैं वो बताते हैं कि वेरिएबल में किस टाइप की वैल्यू स्टोर हो रही है। मतलब कोई वेरिएबल है वो किस टाइप की वैल्यू को होल्ड कर रहा है, ये चीज़ें बताते हैं आपके Data type. ओके, इसको यहाँ पे एग्जांपल से समझिए। देखिए यहाँ पे सपोज कि मैं लिखता हूँ ए इक्वल टेन, ओके, और मैं लिखता हूँ बी इक्वल टेन पॉइंट फाइव, ठीक है, और मैं लिख देता हूँ सी इक्वल इस तरीके से हेलो, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे तीन वेरिएबल हैं, ये तीनों स्टोर कर रहा है डिफरेंट टाइप की वैल्यू को। ए स्टोर कर रहा है टेन को, तो टेन जो है वो हमारी इंटीजर टाइप की वैल्यू है, तो ए का टाइप हो जाएगा int, मतलब ए जो है वो इंटीजर टाइप के डेटा को स्टोर कर रहा है। इसी तरीके से देखिए बी को, तो बी में देखिए क्या हो रहा है, टेन पॉइंट फाइव स्टोर हो रहा है, तो टेन पॉइंट फाइव जो है वो float टाइप की वैल्यू है, तो बी का जो Data type होगा वो float हो जाएगा क्योंकि ये float टाइप को स्टोर कर रहा है। इसी तरीके से सी को देखिए, सी में जो स्टोर हो रही है वैल्यू वो हमारी हेलो है, जो कि string टाइप की वैल्यू है, तो सी का Data type जो है वो string हो जाएगा। ओके, तो मतलब क्या है, वेरिएबल जिस टाइप की वैल्यू स्टोर कर रहा होगा वो उसका Data type हो जाता है। तो Data type ये बताते हैं कि वेरिएबल में किस टाइप की वैल्यू स्टोर होगी। ओके, तो आई होप आप लोगों को Data type का कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा होगा। तो बात कर लेते हैं कि Python में कौन-कौन से Data types होते हैं। Data types in Python कौन-कौन से टाइप के होते हैं, देखिए पहला होता है नंबर्स, एंड नंबर्स के भी टाइप्स होते हैं, देखिए कौन-कौन से होते हैं। पहला होता है इंटीजर, इंटीजर में भी एक और टाइप होता है जिसे कि हम बोलते हैं बूलियन, ठीक है। And second number data type है float पॉइंट नंबर, जिसे कि सिंपल float बोल सकते हैं आप। एंड इसमें थर्ड है complex नंबर। ओके, तो ये तो हो गया एक Data type जो कि था हमारा नंबर, इसके अंदर ही सारे Data type होते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं सेकंड Data type की, जो कि हमारा सीक्वेंस, ठीक है। सीक्वेंस में कौन-कौन से Data type होते हैं, देखिए पहला होता है string, सेकंड होता है list एंड थर्ड होता है tuples, ठीक है। ये Data type आते हैं सीक्वेंसेस में। Okay, and next data type है सेट, नन, नन भी एक Data type होता है, ठीक है। और है मैपिंग, एंड मैपिंग में जो Data type आता है वो होती है हमारी डिक्शनरीज। तो ये सब जो है Python में कोर Data types होते हैं। तो चलिए इन सब Data type को डिस्कस कर लेते हैं।
ये सारे Data type जो है इनको वन बाय वन डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं number data type की। तो देखिए जैसा कि number Data type के नाम से ही पता चल रहा है, जो number Data type होता है वो यूज़ होता है न्यूमेरिक वैल्यू को स्टोर करने के लिए, ठीक है। मतलब अगर आपको न्यूमेरिक टाइप की वैल्यू स्टोर करनी है तो उसके लिए यूज़ करते हैं number Data type को। और number Data type के भी कुछ टाइप्स होते हैं, देखिए कौन कौन से होते हैं। पहला है इंटीजर, ठीक है। इंटीजर में भी दो टाइप होते हैं, signed integer and boolean. And second number data type है floating point number and third है complex नंबर। ओके, तो ये तीन Data type हैं जो कि number Data type के अंदर आते हैं। तो इन तीनों Data type को वन बाय वन डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तो पहले बात करते हैं इंटीजर Data type की। तो इंटीजर Data type क्या होता है, देखिए integers are the whole number such as 10, 5, 8, 0 etcetera, they have no fractional part. तो इंटीजर Data type में होल नंबर्स होते हैं, इसमें कोई भी फ्रैक्शनल पार्ट नहीं रहता है। सिंपली आप कह सकते हैं जो इंटीजर Data type है वो रिप्रेजेंट करता है न्यूमेरिक वैल्यू को विद नो डेसिमल पॉइंट। मतलब क्या है, इसमें न्यूमेरिकल वैल्यू रहती है बट बिना डेसिमल पॉइंट के, मतलब डेसिमल पॉइंट उसमें नहीं आएगा, ठीक है। और इंटीजर Data type में पॉजिटिव या फिर नेगेटिव दोनों टाइप के नंबर हो सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल में देखिए 10, 20, माइनस फिफ्टीन, मतलब पॉजिटिव हो सकती है वैल्यू या फिर नेगेटिव हो सकती है, लेकिन पॉइंट के साथ में वैल्यू नहीं आएगी। ये होते हैं हमारे इंटीजर Data type. ओके, अब इंटीजर Data type के भी दो टाइप्स होते हैं, कौन कौन से हैं देखिए। पहला होता है इंटीजर साइंड एंड सेकंड होता है बूलियन, ठीक है। तो इन दोनों को भी वन बाय वन डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तो पहले बात करते हैं इंटीजर साइंड की, ठीक है। तो इंटीजर साइंड में क्या है, देखिए नॉर्मल नंबर्स रहते हैं आपके, जो होल नंबर है नॉर्मल वो आपके इंटीजर में रहते हैं, ठीक है। एंड Python 3 में जो है, जो इंटीजर Data type होता है वो आपका किसी भी लेंथ का हो सकता है, मतलब कितने भी बड़े साइज के दे सकते हैं, जितने भी आपके computer की मेमोरी होल्ड कर सकती है, ठीक है। यहाँ पे और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की तरह नहीं है जहाँ पे कि आपको अगर ज़्यादा बड़ी वैल्यू स्टोर करनी है तो आपको लॉन्ग Data type देना पड़ता है, ऐसा नहीं होता है। यहाँ पे सिंगल Data type int ही होता है, जहाँ पे कि आप कोई भी बड़ी वैल्यू या छोटी वैल्यू को स्टोर कर सकते हैं। कितनी भी बड़ी वैल्यू स्टोर कीजिए, ठीक है, कितनी भी छोटी वैल्यू स्टोर कीजिए, एक ही आपका इंटीजर टाइप रहेगा जिसको भी हम बोलते हैं int. ओके, अब बात करते हैं बूलियन की। तो बूलियन Data type क्या होता है, देखिए, तो ये Data type रिप्रेजेंट करता है ट्रूथ वैल्यूज़ को, जो कि हमारे ट्रू एंड फॉल्स होती हैं। मतलब ट्रू और फॉल्स वाली वैल्यू को स्टोर करना है तो उसके लिए यूज़ करते हैं बूलियन Data type को। एंड बूलियन Data type जो है वो इंटीजर Data type का ही सब टाइप है, क्योंकि यहाँ पे जो बूलियन वैल्यू होती है फॉल्स एंड ट्रू वो बिहेव करते हैं जीरो एंड वन की तरह। मतलब क्या है, जीरो का मतलब होता है फॉल्स एंड वन का मतलब होता है ट्रू। तो इस तरीके से जो बूलियन है वो इंटीजर का ही एक टाइप है। ओके, अगर आप इसको चेक करना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं बूल जीरो या फिर बूल वन। बूल जीरो लिखेंगे तो आपको फॉल्स मिलेगा, बूल वन लिखते हैं तो आपको ट्रू मिलेगा, ठीक है। तो एक तरीके से नंबर को ही रिप्रेजेंट कर रहा है, इसीलिए इंटीजर Data type के अंदर ये आता है। ओके, अब बात करते हैं इंटीजर Data type के टाइप कन्वर्जन की, कि अगर आपको किसी और Data type से इंटीजर में कन्वर्ट करना हो तो किस तरीके से करेंगे। देखिए यहाँ पे, तो इस काम को करने के लिए Python में होता है int फंक्शन। इसकी हेल्प से आप किसी भी Data type को इंटीजर में कन्वर्ट कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए जो पहला वेरिएबल है मतलब ए जो है, इसके अंदर जो वैल्यू है 101 वो string टाइप की है, ठीक है। अब इसके बाद में यहाँ पे देखिए b equal int a कर दिया, तो ए के अंदर जो वैल्यू है 101 वो आपके इंटीजर में कन्वर्ट हो गई है, ठीक है। ये चीज़ मैं आपको ऑलरेडी समझा चुका हूँ, लेकिन फिर भी यहाँ पे बता रहा हूँ, ठीक है। तो अब बी के अंदर जो वैल्यू स्टोर होगी वो इंटीजर टाइप की होगी। तो इस तरीके से आप किसी भी Data type को कन्वर्ट कर सकते हैं इंटीजर में। देखिए यहाँ पे ये जो वैल्यू है float टाइप की है, लेकिन यहाँ पे हमने int फंक्शन लगा दिया है, तो क्या होगा, ये जो वैल्यू है वो आपके कन्वर्ट हो जाएगी इंटीजर में, सी के अंदर स्टोर होगी इंटीजर वैल्यू। ओके, तो यहाँ पे प्रिंट कराया बी, फिर प्रिंट कराया सी, तो आउटपुट में आएगा 101 जो कि हमारा इंटीजर में आएगा, और आएगा आपका 122। देखिए यहाँ पे ये देखिए 101 एंड 122, पॉइंट के बाद वाली वैल्यू यहाँ पे नहीं आ रही है क्योंकि इसका टाइप कन्वर्ट हो चुका है। ओके, तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा किस तरीके से किसी भी Data type को आप इंटीजर में कन्वर्ट कर सकते हो। ओके, तो अब ये हमने डिस्कस कर लिया है number Data type के फर्स्ट टाइप को, जो कि था हमारा इंटीजर। इंटीजर Data type को हमने पूरा डिस्कस कर लिया है। अब बात करते हैं number Data type के सेकंड टाइप को, जो कि हमारा float. तो float Data type क्या होता है, देखिए, a number having fractional part is a floating point number. तो ऐसे नंबर जिसमें कि फ्रैक्शनल पार्ट होता है, मतलब पॉइंट वाली जो वैल्यू होती है उन्हें बोलते हैं फ्लोटिंग पॉइंट नंबर्स। जैसे कि एग्जांपल में देखिए 15.5, 5.1212, ठीक है। तो ये जो है हमारे फ्लोटिंग पॉइंट नंबर है, मतलब क्या है, जिन वैल्यूज में पॉइंट लगा होगा उन्हें हम बोलेंगे फ्लोटिंग पॉइंट नंबर। ओके, तो अगर आपको इस टाइप की वैल्यू स्टोर करनी है किसी वेरिएबल में तो उसके लिए यूज़ करते हैं float Data type को। जैसे कि एग्जाम्पल में देखिए ए इक्वल टेन पॉइंट फाइव, तो 10.5 जो है वो float वैल्यू है, तो जो ए वेरिएबल है इसका Data type हो जाएगा float, एंड अगर इसको प्रिंट करते हैं तो हमारा 10.5 आ जाएगा। ओके, तो I hope आपको float Data type भी समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं किसी और Data type को अगर आपको float Data type में कन्वर्ट करना है तो किस तरीके से करेंगे। देखिए यहाँ पे, तो इस काम को करने के लिए होता है float फंक्शन, ठीक है। इसकी हेल्प से आप किसी भी Data type को float वैल्यू में कन्वर्ट कर सकते हो। देखिए यहाँ पे ए जो वेरिएबल है इसकी वैल्यू जो है वो string टाइप की है। क्यों है string टाइप की? क्योंकि देखिए सिंगल कोट में लगा हुआ है, तो इसका मतलब ये string टाइप की है। अब यहाँ पे देखिए float फंक्शन की हेल्प से ए की जो वैल्यू है उसका टाइप चेंज कर दिया है, तो बी के अंदर जो वैल्यू स्टोर होगी वो आपकी float टाइप की होगी। इसी तरीके से यहाँ पे देखिए 121 जो है वो इंटीजर वैल्यू है, इसका टाइप चेंज कर दिया गया है with the help of float function. तो सी के अंदर जो वैल्यू स्टोर होगी वो float टाइप की होगी, मतलब पॉइंट के साथ में आएगी। तो बी सी को जब प्रिंट किया जाएगा तो आउटपुट क्या आएगा आपका, देखिए ये आउटपुट आ जाएगा। देखिए यहाँ पे ये जो वैल्यू आ रही है ये float वैल्यू है, और देखिए यहाँ पे हमारा 121 था, लेकिन अब ये पॉइंट में शो हो रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आप किसी भी Data type को फ्लोटिंग पॉइंट नंबर में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो I hope अब आप लोगों को number Data type में float Data type भी समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब देखते हैं नंबर के नेक्स्ट Data type को, जो कि हमारा complex. ओके, तो complex Data type का यूज़ क्या होता है, देखिए complex number are the combination of real and imaginary parts. तो देखिए जो complex नंबर होते हैं वो कॉम्बिनेशन होते हैं रियल एंड इमेजिनरी पार्ट का। तो complex नंबर की जो फॉर्म होती है वो इस तरीके से होती है, देखिए x plus y j, जहाँ पे एक्स जो है रियल पार्ट है एंड वाई जो है इमेजिनरी पार्ट है। देखिए इसको एग्जाम्पल समझते हैं। यहाँ पे देखिए आप लोग ए इक्वल करके complex फाइव लिखा है, तो इसका मतलब क्या है, जो फाइव होगा वो तो आपका रियल पार्ट हो जाएगा और जो जीरो होगा इसमें वो इमेजिनरी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से इस वाले स्टेटमेंट को देखिए, इसमें b equal complex one zero one comma twenty three, तो यहाँ पे वन जीरो वन जो है वो रियल पार्ट हो जाएगा और जो ट्वेंटी थ्री है वो आपका इमेजिनरी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से रिप्रेजेंट करने के लिए यूज करते हैं complex नंबर को, ठीक है। तो ये भी एक Data type होता है Python के अंदर, जो कि number Data type का ही एक टाइप है। ओके, तो आई होप आप लोगों को complex Data type भी समझ में आ गया होगा। तो अब हमने number Data type के सारे टाइप डिस्कस कर लिए हैं, आई होप आपको समझ में आ गए होंगे। और एक चीज़ का आप लोग ध्यान रखना, जब भी आप कोई Data type डिफाइन करते हैं किसी भी वेरिएबल के लिए, मान लो कि इनपुट फंक्शन के साथ में आप कोई Data type डिफाइन कर रहे हो, तो आप number Data type की जो टाइप है वो लिखेंगे, ना कि number Data type लिखेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पे देखिए दिखाता हूँ लिख के, int, float एंड complex. तो आप ये Data type लिखेंगे तो इस तरीके से लिखेंगे, इन तीनों में से कोई से भी लिख सकते हैं, ना कि आप इस तरीके से लिख दें जैसे कि आप लिख देते हैं नम, ठीक है। तो नम नाम का कोई Data type नहीं होता है, आप इस तरीके लिख देंगे तो गलत हो जाएगा, क्योंकि Data type का नाम जरूर नंबर है, उसके अंदर जो Data type आते हैं वो लिखने हैं, जैसे कि int हो गया, float हो गया, complex हो गया, ये आपको लिखनी है। अगर आप नम लिख देंगे तो वो आपका गलत हो जाएगा। और इस टाइप से क्वेश्चन भी आ जाते हैं कि सपोज कि आपको Data type दे रखी है, तीन Data type दे रखी है और यहाँ पे इस तरीके से नम भी लिख दिया, और आपसे पूछा जाए कौन सा इसमें इनवैलिड Data type है, तो आप नंबर को क्रॉस करोगे, नंबर नाम का कोई भी Data type नहीं होता है, ठीक है। उस पूरे Data type का नाम जरूर नंबर है, लेकिन उसके अंदर के जो Data type होते हैं int, float, complex, actual data type ये होते हैं। ओके, तो आई होप आप लोगों को number Data type का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। तो चलिए अब डिस्कस करते हैं नेक्स्ट Data type को। तो नेक्स्ट Data type हमारा सीक्वेंस। तो सीक्वेंस क्या होते हैं देखिए, a Python sequence is an ordered collection of items where each item is index by an integer. तो Python में सीक्वेंसेस जो हैं ऑर्डर्ड कलेक्शन होते हैं आइटम्स का, मतलब कुछ आइटम्स का कलेक्शन होते हैं जहाँ पे कि जो हर आइटम होता है वो इंडेक्स होता है एक इंटीजर से है, मतलब उसको एक इंडेक्स नंबर मिला हुआ होता है। एंड Python में मेनली थ्री टाइप के सीक्वेंसेस होते हैं, कौन कौन से हैं देखिए, string, list एंड tuples. तो ये थ्री टाइप के सीक्वेंसेस होते हैं। तो चलिए इनको वन बाय वन डिस्कस कर लेते हैं। तो पहले बात करते हैं string की। तो स्ट्रिंग्स क्या होती हैं देखिए, string के बारे में आप लोगों को ऑलरेडी बताया है, जैसे कि मैंने बताया है कोई भी चीज़ अगर आप सिंगल कोट या डबल कोट में प्लेस करते हैं तो वो एज अ string ट्रीट होती है Python में, ठीक है। अगर आप सिंगल कोट में लिख देते हैं या फिर डबल कोट में लिख देते हैं कोई भी सेंटेंस को, कोई भी वर्ड को, तो उसको हम string बोलते हैं। ओके, तो सिंपली हम कह सकते हैं जो string है वो ग्रुप है करेक्टर्स का, और इन करेक्टर्स में अल्फ़ाबेट, डिजिट्स, स्पेशल करेक्टर या फिर स्पेस भी हो सकता है, मतलब string का पार्ट हो सकता है वो। ओके, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखिए ए इक्वल हेलो वर्ल्ड है, तो हेलो वर्ल्ड जो यहाँ पे string है, क्योंकि ये डबल कोट में है तो कोई भी चीज़ डबल कोट में होती है वो हमारी string बन जाती है Python में। ओके, या फिर आप दे सकते हैं सिंगल कोट में, सिंगल कोट में दे देंगे तब भी वो आपकी एज ए string ही ट्रीट होगी। तो किसी भी वर्ड को अगर आप सिंगल कोट डबल कोट में लिखेंगे तो वो string बन जाएगी Python में। ओके, और इस string के अंदर आपका स्पेस भी हो सकता है, कोई स्पेशल करेक्टर भी हो सकता है, यहाँ पे कुछ भी आ सकता है, ठीक है। डबल कोट के अंदर आप कुछ भी दे सकते हैं, स्पेस दे सकते हैं, कोई स्पेशल करेक्टर दे सकते हैं, कोई नंबर दे सकते हैं। वो जितना पार्ट होगा सिंगल कोट या डबल कोट के अंदर वो आपका पूरा string हो जाएगा। ओके, अब बात करते हैं string इंडेक्सिंग की कि किस तरीके से string की इंडेक्सिंग होती है। तो जैसा कि अभी हमने डिस्कस करा था, string क्या है, सीक्वेंस ऑफ करेक्टर्स है, मतलब करेक्टर का एक सीक्वेंस है जिसमें जो करेक्टर्स होते हैं उनको एक इंडेक्स नंबर मिला हुआ होता है, ठीक है। इसको और क्लियरली एग्जांपल के हेल्प से समझते हैं। देखिए यहाँ पे, देखिए यहाँ पे इक्वल Python है, ठीक है। तो जो Python लिखा हुआ है, जितने भी यहाँ पे करेक्टर्स हैं Python में, P Y T H O N, इन सब करेक्टर्स को एक इंडेक्स मिलता है। किस तरीके से मिलेगा, देखिए यहाँ पे, पहले इन सारे करेक्टर्स को अलग अलग लिख लेता हूँ। देखिए P Y T H O N, इस तरीके से लिख दिया मैंने। अभी जो करेक्टर्स हैं string के, इनको इंडेक्स नंबर मिलता है, ठीक है। किस तरीके से मिलता है, देखिए जो पहला करेक्टर होगा उसको मिलेगा जीरो, ठीक है, इसका इंडेक्स जो होगा जीरो हो जाएगा। वाई को मिलेगा वन, टी को मिलेगा टू, एच को मिलेगा थ्री, ओ को मिलेगा फोर एंड एन को मिलेगा फाइव, ठीक है। तो इस तरीके से इंडेक्सिंग हो जाती है। जितनी बड़ी string होगी उसी के अकॉर्डिंग आपको इंडेक्स नंबर मिलते चले जाएंगे। ओके, स्टार्टिंग हमेशा जीरो से होती है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अब Python में string को इसके अलावा नेगेटिव इंडेक्स में मिलते हैं। किस तरीके से मिलेंगे, देखिए जो लास्ट करेक्टर ये वाला, इसको मिलेगा माइनस वन, ठीक है, यहाँ से माइनस में स्टार्टिंग होगी, ठीक है, माइनस वन मिलेगा, फिर इसको मिलेगा माइनस टू, ठीक है, इसको मिलेगा माइनस थ्री, फिर मिलेगा टी को माइनस फोर, फिर वाई को मिलेगा माइनस फाइव, पी को मिलेगा माइनस सिक्स, ठीक है। तो इस तरीके से हमारी इंडेक्सिंग हो जाती है string की। कितनी बड़ी आप string लिखिए उसको इंडेक्स इस तरीके से मिल जाते हैं, निगेटिव भी मिलेंगे पॉजिटिव भी मिलेंगे। ओके, अब अगर आप इसको प्रिंट करेंगे ए को, तो पूरी की पूरी जो string है इसके अंदर वो प्रिंट हो जाएगी, ठीक है। लेकिन अगर आप चाहते हैं इस string के ओनली किसी पर्टिकुलर करेक्टर को एक्सेस करना, सपोज आप चाहते हैं इस पी को एक्सेस करना, तो आप इस पी को एक्सेस कर सकते हैं इसके इंडेक्स नंबर से। चाहो तो आप माइनस में दे दीजिए इंडेक्स, चाहो तो आप पॉजिटिव इंडेक्स दे सकते हो, कोई से भी इंडेक्स आप दे सकते हैं। किस तरीके से करेंगे देखिए मैं दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे मैंने दिया है प्रिंट ए और इसका इंडेक्स नंबर दिया है जीरो, तो जीरो इंडेक्स नंबर पर जो भी वैल्यू होगी वो प्रिंट हो जाएगी। तो हमारा है यहाँ पे पी, तो यहाँ पे पी प्रिंट हो जाएगा। ओके, इसी तरीके से अगर आप चाहें तो माइनस में दे सकते हैं, इस तरीके से दे सकते हैं आप प्रिंट माइनस सिक्स, तो भी हमारा पी ही प्रिंट होगा। दोनों ही केसेस में आउटपुट जो आएगा वो हमारा पी ही आएगा। देखिए यहाँ पे आउटपुट जो आएगा दोनों केसेस में पी आएगा। ओके, I hope आपको समझ में आ रहा होगा। तो इसको थोड़ा मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूँ। देखिए देखिए यहाँ पे करके दिखाता हूँ आपको। ए इक्वल मैं कर देता हूँ सपोज Python, ठीक है, ये Python कर दिया मैंने। इसके बाद मैं यहाँ प्रिंट करता हूँ मैं ए को, प्रिंट ए। ठीक है, इसको मैं सेव कर देता हूँ, डेस्कटॉप पे सेव कर देता हूँ, नेम देता हूँ इसका string डॉट पी वाई। ठीक है, ये सेव हो गई हमारी फाइल। इसके बाद मैं इसको रन करके दिखाता हूँ। देखिए तो देखिए पूरा Python आ रहा है। ओके, अब मैं यहाँ एक्सेस करता हूँ पर्टिकुलर इंडेक्स को, मैं लिख देता हूँ प्रिंट ए और सपोज करता हूँ मैं जीरो इंडेक्स को। ठीक है, सेव करता हूँ और रन करता हूँ तो देखिए यहाँ पे पी आ गया है। ओके, अब देता हूँ नेगेटिव इंडेक्स को, print A and minus index six. Save करता हूँ, इसको रन करता हूँ तो देखिए अभी भी हमारा पी आ रहा है। ओके, तो I hope आपको string का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा और string के इंडेक्स को किस तरीके से एक्सेस करते हैं वो भी आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो अब बात कर लेते हैं string कॉन्केटेनेशन की। तो string कॉन्केटेनेशन का मतलब क्या है, देखिए बहुत सिंपल सी लैंग्वेज में बता देता हूँ आपको। string कॉन्केटेनेशन का मतलब होता है दो string को ज्वाइन करना, मतलब दो अलग अलग string आपने ले रखी है और उनको आप कंबाइन कर देते हैं तो उसी को बोलते हैं string कॉन्केटेनेशन। ठीक है, इसको एग्जाम्पल से समझ लीजिए। देखिए यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल में ए के अंदर हेलो है, बी के अंदर वर्ल्ड है। यहाँ पे मैंने कर दिया C equal A plus B, तो दोनों string जो है वो ज्वाइन हो जाएंगी। तो यहाँ पे जब सी को प्रिंट किया जाएगा तो आउटपुट आएगा हेलो वर्ल्ड। ठीक है, यहाँ पे हमने ज्वाइन कर दिया दोनों string को। ठीक है, सिंपल सी चीज़ है ये। I hope आपको समझ में आ गई होगी। तो string कॉन्केटेनेशन का मतलब यही होता है दो string को ज्वाइन करना। वैसे ये टॉपिक आपका string के चैप्टर में दे रखा है, लेकिन फिर भी मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया जैसे कि थोड़ा आइडिया लग जाए आपको। ओके, तो string के ऊपर आपका एक पूरा चैप्टर दे रखा है, उसमें string को और अच्छे से डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो अभी के लिए I hope आपको समझ में आ गया होगा कि string क्या होती है और string को किस तरीके से एक्सेस करते हैं, किस तरीके से डिफाइन करते हैं। तो अब बात करते हैं नेक्स्ट Data type की, जो कि हमारे list. तो list क्या होती है, देखिए, list is a sequence of items separated by commas and the items are enclose in square brackets. तो देखिए list जो है वो भी आपका एक तरीके की सीक्वेंस होती है एंड इसमें जो आइटम्स होते हैं वो सेपरेट होते हैं कॉमा से। ठीक है, और जो इसके आइटम्स होते हैं वो आपके रहते हैं स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर, जो स्क्वायर ब्रैकेट्स होती हैं उसके अंदर रहते हैं आइटम्स। ओके, इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। देखिए यहाँ पे, तो देखिए यहाँ पे इस एग्जाम्पल को देखिए, इसमें एक list ये है और एक list ये है, दो list है। ठीक है, इस list का नाम है list वन, इस list का नाम है list टू। ठीक है, तो list का नाम आप कुछ भी दे सकते हैं जो भी आप देना चाहते हैं। इसका नाम दे दिया list वन। ठीक है, और इसके अंदर वैल्यू पास कर दी है। तो देखिए सीक्वेंस है five, ten, twenty and thirty. ठीक है, इस तरीके से वैल्यू पास हो रही है list वन के अंदर। तो ये जो वैल्यूज का कलेक्शन है इसी को हम बोलते हैं list. ये पूरी जो है एक list है। इसी तरीके से list टू है। तो देखिए यहाँ पे list वन में क्या था, जितनी भी जो वैल्यूज थी list वन की वो सारी की सारी न्यूमेरिकल वैल्यू थी। तो list में ऐसा नहीं होता है कि सिर्फ आप न्यूमेरिकल वैल्यू को स्टोर कर सकते हैं, आप डिफरेंट टाइप की वैल्यू को स्टोर कर सकते हैं। जैसे कि हमने list टू में किया है, यहाँ पे देखिए टेन जो है वो इंटीजर वैल्यू है, ट्वेंटी पॉइंट फाइव ए float वैल्यू हो गई एंड हेलो जो है वो string वैल्यू हो गई। तो डिफरेंट टाइप की वैल्यूज को आप रख सकते हैं list के अंदर। ओके, एंड एक चीज़ और समझा दूँगा आपको यहाँ पे, जो इसकी वैल्यूज़ होंगी, जो वैल्यूज़ हैं इनको इंडेक्स मिलेंगे। जैसे कि string में इंडेक्स मिल रहे थे वैसे इनको इंडेक्स मिलेंगे, इसको जीरो मिलेगा, इसको वन मिलेगा, इसको टू मिलेगा एंड इसको थ्री मिलेगा, ठीक है। जीरो से स्टार्टिंग होती है इंडेक्सिंग की। सेम string की तरह ही है, जैसे string को इंडेक्सिंग मिल रही थी वैसे यहाँ पे list को भी इंडेक्सिंग मिलती है। ओके, तो यहाँ पे प्रिंट list वन करा है एंड यहाँ पे प्रिंट list टू करा है, तो ये दोनों की दोनों list जो होंगी वो पूरी की पूरी प्रिंट हो जाएंगी। देखिए किस तरीके से प्रिंट होंगी, इस तरीके से आउटपुट आपका आ जाएगा। और अगर आप चाहें list में से किसी पर्टिकुलर वैल्यू को एक्सेस करना तो वो आप कर सकते हैं with the help of index number, ठीक है। इंडेक्स नंबर दे देंगे आप तो उसकी हेल्प से वो इंडेक्स आपका एक्सेस हो जाएगा। चलिए इसको मैं प्रैक्टिकली समझा देता हूँ आपको। देखिए यहाँ पे मैं आपको list बना के दिखाता हूँ। तो सपोज मैं ले लेता हूँ list का नाम list वन, ठीक है। list का नाम आप कुछ भी ले सकते हैं, ठीक है, ये वेरिएबल की तरह ही है। इक्वल का साइन रहेगा एंड इसके बाद में यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट्स रहेंगी, ठीक है। तो स्टार्ट करता हूँ एंड यहाँ पे मैं पास कर दूंगा जो भी वैल्यू मैं इस list के अंदर देना चाहता हूँ वो, ठीक है। तो मैं सपोज देता हूँ टेन, मैं देता हूँ ट्वेंटी पॉइंट फाइव एंड मैं देता हूँ यहाँ पे हेलो। एंड एक चीज़ का ध्यान रखना, जो string वैल्यू देंगे आप वो डबल कोट या सिंगल कोट में देंगे, जो न्यूमेरिकल वैल्यू होंगी वो आपको सिंगल कोट या डबल कोट में देने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो अभी हमारी list बन चुकी है। अब करते हैं इसको एक्सेस किस तरीके से करेंगे, देखिए यहाँ पे मैं करता हूँ प्रिंट list वन, ठीक है। इसके बाद मैं इसको सेव कर देता हूँ, डेस्कटॉप पे सेव कर देता हूँ। इसका नेम देता हूँ list dot P Y. Save कर दी मैंने फाइल, इसको रन करता हूँ मैं। तो देखिए हमारी पूरी list प्रिंट हो गई है। ओके, अब मैं एक्सेस करता हूँ इसमें से पर्टिकुलर इंडेक्स को किस तरीके से करूँगा। देखिए सपोज मैं चाहता हूँ इस वाली वैल्यू को एक्सेस करना, तो किस तरीके से करूँगा, देखिए यहाँ पे लिख दूंगा प्रिंट एंड लिख दूंगा list का नाम, list का नाम है list वन एंड इसके बाद मैं यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट्स को लगाऊंगा, ठीक है। एंड यहाँ पे दे दूंगा इंडेक्स नंबर। तो हेलो मेरा कौन से इंडेक्स पे है, देखिए जीरो वन टू, तो सेकंड इंडेक्स पे तो मैं दे दूंगा टू, ठीक है। इसको करता हूँ सेव और इसको रन करता हूँ। तो ये देखिए हमारा आउटपुट हेलो आ चुका है। यहाँ पे देखिए आप लोग, ये हेलो आ गया है, ये वाला आया इस वाली लाइन का आउटपुट और ये आया इस वाली लाइन का आउटपुट। तो यहाँ पे हमने इंडेक्स दे दिया था, इसलिए यहाँ पे उस इंडेक्स की वैल्यू आ गई है। तो I hope आप लोगों को list भी समझ में आ गया होगा और किस तरीके से list को क्रिएट करते हैं ये भी समझ में आ गया होगा। ओके, अब बात करते हैं नेक्स्ट Data type की, जो कि हमारा tuples. तो देखिए tuples क्या होते हैं। Tuple is a sequence of item separate by comma and items are enclose in parenthesis. तो tuples भी एक तरीके के सीक्वेंस ही हैं जिसमें कि जो आइटम्स होते हैं वो सेपरेट होते हैं कॉमा से, और यहाँ पे जो आइटम होते हैं वो इनक्लोज होते हैं पैरेंथेसिस के अंदर। एक चेंज तो ये हो गया tuples एंड list में, क्योंकि list में क्या था देखिए जो वैल्यूज थी वो इनक्लोज हो रही थी स्क्वायर ब्रैकेट्स में, ठीक है, लेकिन यहाँ पे होती हैं पैरेंथेसिस में। एंड एक मेजर डिफरेंस क्या है Tuple एंड list में, वो ये है कि इसमें चेंजेस पॉसिबल नहीं है। मतलब Tuple आपने क्रिएट कर दिया तो उसको आप चेंज नहीं कर सकते, ठीक है, ये चेंजेबल नहीं होते हैं। ओके, तो Tuple को किस तरीके से क्रिएट करते हैं देखिए, इस एग्जाम्पल को देखिए आप लोग, यहाँ पे देखिए मैंने टपल बनाया है, टपल का नेम दे रखा है टपल वन। टपल का नेम भी आप कुछ भी दे सकते हैं, जो आइडेंटिफायर के नेम होते हैं उसी तरीके से आप टपल का नेम भी दे सकते हैं, कुछ भी दे सकते हैं आप टपल का नेम, बस आपको आइडेंटिफायर के रूल फॉलो करने पड़ेंगे। ओके, उसके बाद में यहाँ पे वैल्यू पास करनी है, तो वैल्यू पास करेंगे यहाँ पे पैरेंथेसिस में। list में क्या था, स्क्वायर ब्रैकेट यूज हो रही थी, लेकिन tuples में पैरेंथेसिस यूज होती हैं। ओके, और जो वैल्यू है वो आपकी कॉमा से ही सेपरेट हो रही है। ये देखिए सारी जो वैल्यू है वो कॉमा से सेपरेट हो रही है। ओके, तो यहाँ पे अगर आया प्रिंट टपल वन, तो ये जो पूरा का पूरा टपल होगा वो प्रिंट हो जाएगा। देखिए इस तरीके से आउटपुट आ जाएगा। तो चलिए इसको भी प्रैक्टिकल करके दिखा देता हूँ जल्दी से। देखिए इसको हटा देता हूँ और यहाँ पे क्रिएट करता हूँ टपल को। सपोज मैं नाम दे देता हूँ टपल का इन्फो, और यहाँ इक्वल का साइन लगाता हूँ। इसके बाद लगाता हूँ पैरेंथेसिस और यहाँ पे देता हूँ वैल्यू। सपोज देता हूँ ten comma twenty point five comma hello. इसमें भी आप डिफरेंट टाइप की वैल्यू दे सकते हैं, ठीक है। पैरेंथेसिस क्लोज कर देता हूँ, ठीक है। तो ये अब हमारा टपल बन गया है, इसको एक्सेस कर लेते हैं, प्रिंट इन्फो, सेव करता हूँ इसको कंट्रोल एस से और अब इसको रन करता हूँ। तो देखिए यहाँ पे टपल की वैल्यूज आ चुकी हैं। ओके, और आप इसमें भी पर्टिकुलर वैल्यू को एक्सेस कर सकते हैं। किस तरीके से करेंगे देखिए, यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे लगा देंगे स्क्वायर ब्रैकेट्स और दे देंगे इंडेक्स। सपोज मैं चाहता हूँ हेलो को एक्सेस करना, तो हेलो कौन से इंडेक्स पे, सेकंड इंडेक्स पे, तो दे देता हूँ सेकंड। सेव करता हूँ एंड रन करता हूँ इसको, तो देखिए यहाँ पे हेलो प्रिंट हो गया है। ओके, तो इस तरीके से आप टपल को क्रिएट कर सकते हैं और इसको एक्सेस कर सकते हैं। और टपल में चेंजेस पॉसिबल नहीं होते हैं, अगर आप इसमें चेंजेस करने की कोशिश करोगे इन वैल्यूज़ में तो चेंजेस नहीं हो पाएंगे, ठीक है। इसको इसी चैप्टर में आगे डिस्कस करेंगे mutable and immutable data type में, ठीक है। तो I hope आप लोगों को tuples का भी कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट Data type की, जो कि हमारा सेट। तो स्टूडेंट इसको डिस्कस करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। जितने भी आगे के Data types बचे हैं वो सारे नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो को मैं ज़्यादा लंबा नहीं कर रहा हूँ। सो आज के इस वीडियो के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। So student that's it for this video, thanks for watching.